Welcome to concept classes, आज हम class 7 chapter heat के बारे में discuss करेंगे और इसका सब topic जो हम discuss कर रहे हैं वो है land breeze and sea breeze चलिए, chapter की शुरुआत करते हैं, topic की शुरुआत करते हैं with a quiz in this two pictures, diagrams which I have drawn, आपको कुछ differences बताने है, news paper में आप पढ़ती है न, फरक ढूंदो, अंतर ढूंदो, like that, आप वीडियो को pause करके, इसमें difference find out करके, comment में वो differences बता सकते हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं और chapter continue करते हैं, so what happens during the day time, during day time, land and water, दोनों equally sunlight को receive करते हैं, but land की property है, soil की property, it gets heated up faster, यह बहुत जल्दी, गरम हो जाता है as compared to the water, और जो चीज़ जितनी जल्दी गरम होगी, वो उतनी ही जल्दी थंडिली हो जाएगी, जिसको जितना जादा time लगेगा गरम होने में, वो उतनी ही जल्दी थंडी नहीं होगी, ना, क्योंकि land जल्दी गरम होगी as compared to sea, land के उपर, just above the surface of land, the present air, जो हवा है, वो गरम हो जाएगी, और गरम हवा, as compared to the cooler, वो उपर के उर राइस गर जाती है, जब गरम हवा उपर के उर राइस कर जाएगी, तो उस space को, खाली space को, एमटी space को फिल करने के लिए, from sea, air towards the land, move करें, from sea to land, and this is called sea breeze, sea breeze, समुद्री हवाए, समुद्र से आने वादी हवाए, ना, if we talk about the night time, land, day time में जल्दी गरम होए थी, night time में बहुत जल्दी थंडी हो जाएगी, cool down, and as compared to the land and sea, seawater hot होगा, गरम होगा, then उसके उपर present air भी गरम होगी, गरम होने के कारण वो उपर उठेंगी, जब वो उपर उठ गही हवा, air from land will move towards the sea, आ, देख सकते है ध्यान से, during day time, घर से निकलने वाले घुए का direction, during night time, घर से निकलने वाले, चिमनी से निकलने वाले घुए का direction, अलग अलग बनाया है, मैंने, so, this constitute, land, breeze, so, during night time, land, breeze, move करते है, from land to sea, इसे क्विक्ली सम्मराइब करते है, first, this happens during day time, what happens during day time, sea breeze move during day time, and this, during night time, then, next, why this happen, because, land get heated, because, land get heated, quickly as compared to the water during the day time, land, इसे लिखने की जुरत में है, next topic प्याप्ते है, and, direction of the wind, this is from sea to land, direction of the wind over here, land to sea, now, what about coldness and hotness involved in it, so, the sea breeze, sea breeze is cooler, cool wind moves from sea to land, and, what about night time, does hot wind moves from sea to land, चले, इसे समझते हैं, क्योंकि यहाँ पर गर्मी थी, तो hot air, उस जिगर चली जाएगी, जहाँ पर, air की कमी होगी, यहाँ से cool air, इधर की और move कर लिए, तो hot air का current जो है, वो towards the sea है, and cool air का current है, वो towards the land है, यह है cool, और यह है hot, and over here, यह है hot, और यह है cool, cool क्यों होगी, पूल क्यों होगी, की land, during the night, is cooler, than the water, let me explain you, again, during hot, hotness, that is daytime, जमीन गर्म है, यहाँ से थंडी हवा आई, जमीन को थंडा किया, और यहाँ की गर्माईश को, absorb कर लिया, air गर्म हो गई, वो उपर चलिए, इस खाली जिज़ब को भरने लिए air, एक्साइक्लिक मैनल में वापे, समुदर के उपर आ गई, और वहाँ से moisture को, पिक अप कर लेती है, moisture को जब पिक अप कर लेती है, तो उसकी hotness खतम हो जाती है, फिर वो cool air वापे सिधर चलती है, दिवरिं डे टाइम, और दिवरिं नाइट टाइम, समुदर के ज़स्ट अभव, जो air है, वो गर्म है, वो उपर की और मूव करेगी, जमीन के ज़स्ट उपर की जो air है, वो ठंडी है, तो ठंडी हवा, समुदर की तरफ मूव करेगी, इस खाली ज़स्ट को भरने के लिए, जो गर्म हवा थी, वो इधर के और आएगी, और जो गर्म हवा इधर आएगी, तो जमीन से, जब वो hot air contact में आएगी, तो अपनी hotness को लूज कर देगी, और फिर वापिज साइक्रेशन पढ़ेगा, तो इस इस दी, लाइंड ब्रीज एंड, शी ब्रीज एंड लाइंड ब्रीज, अकरिंग दूरिंग दे टाइम एंड नाइट टाइम, चलिए आपसे एक कुज और पूछते हैं, इस कुज का आंसर, सवाल का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हैं, और मुझे परसनली भी भी लेज सकते हैं, सवाल ये है, कि दिवाली के टाइम में आपने चंडोल या लाइटनिंग लांग हवा में जरूर उड़ाईगों, कही होंने, तो अगर मैं किसी ऐसे जगह पे हूँ, जहां से समुद्र नजदीख है, तो, दूरिं देटाइम एंद दूरिं नाइटाइम, वट विल बी दारेक्शन ओफ दाट लांग, फ्लाइं इगनिटेट लांग, आम वेटिं पर यूर आंसर्स, इप यू लाइक मैं टीचिंग, दो हिट लाइक, सब्सक्राइब और शेयर बटन, थैंक यू